नमस्कार, मैं हूं ज्योतिष कुमार। ये सवाल है, देख लीजिए, झारखंड का सवाल है। झारखंड से ये छप्पन मीटर इस भुजा का लंबाई, चौवन मीटर इस भुजा का लंबाई, 19 मीटर इस भुजा का लंबाई, 23 मीटर इस भुजा का लंबाई। यहाँ देख लीजिए, जब इस तरह से सवाल किया गया है 23 मीटर है 19 मीटर, तो निश्चित जो है ये लंबा होगा ये भुजा 19 मीटर से, और ये चौवन मीटर से ये छप्पन मीटर है तो ये भी लंबा होगा। तो इस तरह से डायग्राम बनेगा। इसका हम लोग क्षेत्रफल निकालेंगे, एक herons formula से भी निकलेगा। देख लीजिए, पूरा वीडियो को देखिए। इसको यहाँ से इस तरह से कर्ण विकर्ण, ये देख लीजिए, और ये जो है 90 डिग्री का है, ये 19 मीटर है, चौवन मीटर। इसका जो है अब आसानी से इस भुजा का लंबाई निकाल सकते हैं। पहले इसी भुजा का लंबाई निकालते हैं हम। ये खेत चक्का है तो इसको इस तरह से माप लीजिए ऐसे, या तो फिर इसको निकाल सकते हैं। एसी वर्ग देख लीजिए, यहाँ पर नाम दे दीजिए ए बी और ये सी, इसको डी दे सकते हैं। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से क्षेत्रफल निकलेगा। पूरा वीडियो को देखिए और सवाल कीजिए, अच्छा से अच्छा सवाल। इसका वीडियो बना है ऐसे, फिर भी जो है इसको देख लीजिए। चलिए देखते हैं। एसी बराबर एसी वर्ग बराबर ए बी वर्ग, ए बी वर्ग प्लस बी सी वर्ग होता है। इसको जानते हैं, एसी वर्ग बराबर ए बी वर्ग प्लस बी सी वर्ग, ये है। एसी का मान यदि निकालते हैं एसी बराबर, तो ये वर्ग है तो इधर जो है अंडर रूट हो जाता है। अंडर रूट में ए बी का वर्ग, ये देखिए, प्लस बी सी का वर्ग, ऐसे होगा। अब ए बी का मान और बी सी का मान रख दीजिए, ए सी बराबर अंडर रूट 19 का वर्ग धन चौवन का वर्ग, इस प्रकार से 19 का वर्ग धन चौवन का वर्ग, एसी बराबर, तो एसी बराबर इसका वर्ग कर दीजिए, पहले इसका वर्ग कर दीजिए तीन सौ इकसठ धन चौवन का वर्ग, ये 2000, मोबाइल से निकाल लीजिए कैलकुलेट दबा करके, ये दो हज़ार नौ सौ सोलह, दो हज़ार नौ सौ सोलह ये होता है, तो बराबर होगा इसको जोड़ दीजिए ये दोनों को, ये तीन हजार दो सौ सतहत्तर, तीन हजार दो सौ सतहत्तर होगा। अब इसका वर्गमूल निकाल लीजिए, कैलकुलेटर से इसका वर्गमूल निकाल लीजिए, तो एसी बराबर होगा, एसी बराबर संतावन दशमलव, इसका लंबाई, इस भुजा का लंबाई संतावन दशमलव दो चार मीटर होगा, संतावन दशमलव दो चार मीटर। इस प्रकार से यहां लिख सकते हैं संतावन दशमलव दो चार मीटर। अब दोनों का क्षेत्रफल आराम से निकाल सकते हैं, इसमें herons formula लगा दीजिए, इसमें जो है समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल जानते हैं, निकाल लीजिए इसका क्षेत्रफल। समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल जानते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणा चौवन गुणे उन्नीस कर दीजिए, तो दो दूनी चार, दो साते चौदह बराबर होगा पाँच सौ तेरह वर्ग मीटर। इतना वर्ग मीटर इस प्लाट का क्षेत्रफल है। यह देख लीजिए पाँच सौ तेरह वर्ग मीटर। इस प्रकार से आराम से इजी तरीका से निकाल सकते हैं। अब इसका हम निकालेंगे, इसका जो है herons formula का सूत्र जानते हैं, उससे लगाकर किसका आराम से निकाल सकते हैं। तो herons formula के लिए एस का मान जब निकालते हैं तो तीनों भुजा को जोड़ करके दो से भाग कर देते हैं। जैसे एस बराबर लिख लीजिए, एस बराबर संतावन दशमलव दो चार धन ये छप्पन धन दो तेईस बटे दो कर दीजिए, तो एस बराबर, एस बराबर हो जाता है अड़सठ दशमलव बारह मीटर, अड़सठ दशमलव बारह मीटर ये एस का मान निकल आया है। इतना है मीटर कहिए या जो भी। अब देख लीजिए इसका सूत्र होता है, जानते हैं सूत्र को एक बार लिख लीजिए। एरिया, herons formula एरिया बराबर अंडर रूट होता है, ये सूत्र को लिख लीजिए, एस, एस माइनस ए गुणा एस माइनस बी गुणा एस माइनस सी, इस तरह से रहता है, आसानी से निकाल सकते हैं इजी तरीका से। इस सूत्र में मान रख के आसानी से इसको निकाल सकते हैं। देख लेते हैं, इसमें रख दीजिए, ए बराबर एस का मान निकला है, अंडर रूट में कर दीजिए अड़सठ दशमलव बारह एस माइनस, एस माइनस सॉरी एस के स्थान पर ये है अड़सठ दशमलव बारह, अड़सठ दशमलव बारह एस माइनस ए यानी कि भुजा, देख लीजिए ए के सामने 23, ए के सामने ये है और एस माइनस बी अड़सठ दशमलव बारह ऋण छप्पन कर दीजिए और अड़सठ दशमलव बारह, अड़सठ दशमलव बारह ऋण संतावन दशमलव दो चार। ये किसी भी भुजा को आगे पीछे लिख सकते हैं, किसी की भुजा को उत्तर में कोई डिफरेंस नहीं होगा। ए बराबर हो जाएगा, इसको घटा दीजिए, इसको घटाने के बाद अड़सठ दशमलव बारह गुणा तेईस घटाएंगे, तेईस घटाएंगे अड़सठ दशमलव बारह में से पैंतालीस दशमलव बारह, पैंतालीस दशमलव बारह गुणा ये और लंबा इस तरह से जाएगा और दस दशमलव अट्ठासी, इसमें देख लीजिए गुणा दस दशमलव अट्ठासी होगा, दस दशमलव अट्ठासी, ये संतावन को घटाएंगे तो दस दशमलव अट्ठासी होगा, इसको लिख दिया हूँ, इसको इसमें से घटा लीजिए। और बारह दशमलव एक दो, अड़सठ दशमलव एक दो से छप्पन घटाएंगे तो बारह दशमलव एक दो इतना होगा। ये आगे पीछे है, ध्यान दीजिएगा, किसी को भी लिख सकते हैं। तो बराबर होगा गुणा करने पर ए बराबर, ये बराबर ये चार लाख पाँच हजार, चार लाख पाँच हजार दो सौ अंठानवे, दो सौ अंठानवे दशमलव सात तीन इतना होगा इसका। अब जो है कैलकुलेटर में वर्गमूल दबा के डिजिट को दबा दीजिए तो बराबर निकल आता है इसका क्षेत्रफल छः सौ छत्तीस दशमलव छः तीन वर्ग मीटर। ये देखिए इतना वर्ग मीटर निकल आया, इतना। इस तरह से बहुत ही आसानी से जान सकते हैं, इजी तरीका से। ये छः सौ छत्तीस दशमलव छः तीन वर्ग मीटर वर्ग मीटर होगा, इतना, इस प्रकार से। अब हम इसको जो है काठा में कैसे जान सकते हैं, देख लीजिए। एक काठा बराबर बराबर जानते हैं सात सौ बीस वर्ग फीट होता है, वर्ग फीट। यहाँ पर यदि इसको मीटर में बदलेंगे तो दस दशमलव सात पाँच आठ चार से भाग कर दीजिए तो बराबर होगा, ये काठा का मान हो जाता है छियासठ दशमलव, ये छियासठ दशमलव छः तीन वर्ग मीटर, छः तीन वर्ग मीटर होगा, छियासठ दशमलव छः तीन वर्ग मीटर। अब इसको भाग कर दीजिए, इसको जोड़ करके छः सौ छत्तीस दशमलव छः तीन वर्ग मीटर है और पूरे प्लाट का निकालिए पाँच सौ तेरह तो बराबर होगा थ्री सिक्स छः तीन नौ एक चार और ग्यारह। भाग कर दीजिए, इससे काठा निकालना है तो छः छियासठ दशमलव छः तीन बराबर होगा, ये भाग करके देख लीजिए सत्रह दशमलव एक सात काठा होगा, इतना काठा होता है सत्रह दशमलव एक सात। और धूर जानना है तो सत्रह दशमलव एक सात गुणा में कर दीजिए बीस तो बराबर होगा तीन सौ तिरालीस दशमलव, गुणा कर लीजिए बीस करके तीन सौ तिरालीस दशमलव पाँच आठ धूर, पाँच आठ धूर होगा इतना। इस तरह से इस, इस काठा का उपयोग भी कई क्षेत्रों में होता है। और एक धूर देख लीजिए, झारखंड में एक धूर दस वर्ग मीटर का भी जानते हैं, ये भी होता है, एक धूर बराबर दस वर्ग मीटर। धूर और काठा का मान कई हो सकते हैं, अलग-अलग कई स्थानों पर होता है, इसको देख लीजिएगा अपने अपने क्षेत्र में जो भी हो। अब इस धूर से कितना धूर होगा तो सीधे सा एक हजार एक सौ उनचास दशमलव छः तीन, एक हजार एक सौ उनचास दशमलव छः तीन बटे में कर दीजिए दस तो बराबर होगा एक सौ चौदह दशमलव, एक सौ चौदह दशमलव नौ छः, एक सौ चौदह दशमलव नौ छः धूर होगा। देख लीजिए, इस धूर से दस वर्ग मीटर के धूर से एक सौ चौदह दशमलव नौ छः धूर होता है, और इससे जो है सत, ये सात सौ बीस वर्ग फीट एक काठा का मान है, इससे धूर का मान अलग निकलता है और इसमें होगा तीन सौ तिरालीस दशमलव पाँच आठ धूर। इस तरह से बहुत ही आसानी से जान सकते हैं। धन्यवाद।